Dear students, welcome to Gate Smashers. आज की इस वीडियो में एक्सप्लेन करने जा रहा हूं sequential circuits, और आप ये भी कह सकते हो कि इस वीडियो से हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं sequential circuits. तो sequential circuits में आपने ऑलरेडी बहुत सारे circuits के बारे में सुना भी होगा, कहीं ना कहीं जैसे आपने Flip flops के बारे में सुना होगा, लैचेस के बारे में सुना होगा, रजिस्टर्स के बारे में सुना होगा, लेकिन आपको सबसे पहले sequential circuits होते क्या है, इसकी डेफिनेशन, इसकी Introduction आनी बहुत ही जरूरी है, क्योंकि ये बड़ा स्कोरिंग सब्जेक्ट होता है। Digital जो है ना वो काफी स्कोरिंग सब्जेक्ट है, लेकिन एक्चुअली क्या होता है ना, लॉजिक जो है वो स्टूडेंट समझते नहीं है और क्रैम करने की कोशिश करते हैं तो वहां पे गड़बड़ा जाता है। तो इसीलिए लॉजिक वाइज चीजों को समझे, डेफिनेटली आप हर एग्जाम में, चाहे आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम है चाहे कॉलेज यूनिवर्सिटी एग्जाम में, आप इजीली सॉल्व कर सकते हो क्वेश्चंस को। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि यार sequential circuits होते क्या है। जनरली हमारे पास क्या होता है, सर्किट में हम लोग करते क्या है, एक इनपुट प्रोवाइड करते हैं। मतलब मेरे पास एक सर्किट है, उस सर्किट में मैंने इनपुट प्रोवाइड की और उसने मेरे को प्रोसेस करके एक आउटपुट दे देनी है। जनरली इस टाइप के circuits को हम बोलते हैं कॉम्बिनेशनल सर्किट, जिसके अंदर हम डिफरेंट टाइप्स ऑफ गेट्स को यूज करते हैं। गेट्स को मिला मिलू के हम कुछ ना कुछ सर्किट सर्किट बनाते हैं, चाहे एडर कह सकते हो, सबट्रैक्टर कह सकते हो, एनकोडर, डिकोडर, मल्टीप्लेक्सर। उनमें हमारे पास क्या होता है, इनपुट जाती है, सर्किट में प्रोसेस होके एक आउटपुट आती है, दैट्स इट। लेकिन sequential circuit में क्या है कि जो आपकी आउटपुट है वो सिर्फ इनपुट के ऊपर डिपेंड नहीं करती, इनपुट के साथ साथ वो प्रीवियस आउटपुट के ऊपर भी डिपेंड करती है। मतलब इससे पहले आउटपुट क्या थी उसके ऊपर भी डिपेंड करेगी। अब आप सोचोगे कि सर हमने यहां पे एक इनपुट दी लेट्स से वन, और यहां पे हम कुछ आउटपुट एक्सपेक्ट कर रहे हैं, हम कुछ आउटपुट एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो हमारे पास प्रीवियस आउटपुट कहां पे स्टोर है? तो प्रीवियस आउटपुट को स्टोर करने के लिए हम यहां पे Memory एलिमेंट्स का यूज करते हैं। तो इसीलिए आपने सुना होगा जैसे फ्लिप फ्लॉप, फ्लिप फ्लॉप क्या होता है कि वन बिट की इंफॉर्मेशन को स्टोर करने के लिए यूज करते हैं। एक फ्लिप फ्लॉप एक बिट की इंफॉर्मेशन स्टोर करता है, चाहे जीरो चाहे वन। तो वही चीज हम यहां कर रहे हैं। तो यहां पे जो भी मेरी पुरानी वैल्यू थी, जो भी मेरी पुरानी एक तरह से आउटपुट थी, उसको भी मैं साथ में डाल रहा हूं और इनपुट डाल रहा हूं, तब जाके मेरी क्या आती है, आउटपुट आती है। तो इसीलिए आपने जब भी कॉम्बिनेशनल circuits के बारे में देखा होगा तो कॉम्बिनेशन circuits में हम ट्रुथ टेबल पता कैसे लिखते हैं, हम क्या देते हैं, एक इनपुट प्रोवाइड करते हैं और उस इनपुट को हमने क्लॉक पल्स दी है, कुछ भी हमने प्रोसेस किया, वैसे तो क्लॉक पल्स की भी जरूरत नहीं पड़ती, तो इनपुट दिया और वहां पे मेरे को एक आउटपुट आ जाती है। लेकिन हम जब भी बात करते हैं sequential की, तो हमें क्या करना पड़ता है, एक इनपुट देनी पड़ती है। गेट्स वगैरह में आपने यही किया ना, जैसे अगर हम बात करें नैंड गेट की। तो नैंड गेट में हम क्या करते हैं, जैसे जीरो जीरो दिया, ठीक है, अब वो जीरो जीरो के केस में क्या देता है, जीरो जीरो के केस में वो आउटपुट क्या देता है, वन देता है। तो हमने सिंपली इनपुट दी, एक आउटपुट मिली, कुछ नहीं करने की जरूरत आपको, सिंपली जीरो जीरो दिया और उसने वन आउटपुट दे दी। तो ये था एक सिंपल सा गेट, एक सिंपल सा कॉम्बिनेशन सर्किट। यहां पे क्या है, आप इनपुट तो दे ही रहे हो, चाहे एक इनपुट दो चाहे दो इनपुट दो, तो लेकिन साथ में आपको क्या देनी पड़ती है, आप कह सकते हो कि प्रेजेंट आउटपुट देनी पड़ती है। मतलब आपके पास अभी प्रेजेंटली कौन सी आउटपुट पड़ी है वो आपको साथ में देनी पड़ेगी, तब जाके आपको नेक्स्ट आउटपुट मिलेगी। उसको हम क्या बोलते हैं, नेक्स्ट आउटपुट। तो प्रेजेंट को हम क्यू एन से डिनोट कर देते हैं, नेक्स्ट को क्यू एन प्लस वन से डिनोट कर देते हैं। तो आपकी जो नेक्स्ट आउटपुट आएगी या जो अभी फ्यूचर में आने वाली है, उस आउटपुट को किसके ऊपर डिपेंड करते हैं, इनपुट और प्रेजेंट आउटपुट के ऊपर। तो इन दोनों चीजों के ऊपर डिपेंड करती है। तो इसीलिए ये बेसिक सा डिफरेंस है combination circuit and sequential circuit में। तो ये आपको क्लियर हो गया। अब हम लोग जो है वो नेक्स्ट स्टार्ट करेंगे लैचेस से। लैचेस के बाद हम लोग फ्लिप फ्लॉप के ऊपर बात करेंगे, काउंटर्स के ऊपर बात करेंगे, रजिस्टर्स के ऊपर बात करेंगे, एक एक करके सारे पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। Thank you.